ओके, एक आईडी है, वो पूछते हैं is water baptism required for salvation. ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है। इन्होंने पूछा क्या पानी से बपतिस्मा लेना हमारे उद्धार के लिए जरूरी है। सबसे पहली बात, बहुत सारी कलीसियाँ जो है ये बपतिस्मा का ये जो कॉन्सेप्ट है उसको समझ नहीं पाते हैं। बपतिस्मा जो है आपके Salvation से कहीं पर भी नहीं जुड़ा है, बपतिस्मा आपके उद्धार से कहीं नहीं जुड़ा है। बपतिस्मा जो है आपका एक चिन्ह है वाचा का कि आप परमेश्वर प्रभु यीशु को जो है अपने जीवन में उद्धारकर्ता के रूप में आपने स्वीकार किया है। क्योंकि बाइबल कहती है कि जब हम यीशु मसीह को स्वीकार करते हैं, देखिए आप मत्ती 28:19 में भी पढ़ते हैं, वहां पर क्या लिखा है, तुम जाकर सभी जाति के लोगों को सुसमाचार सुनाओ, उनको चेला बनाओ, फिर उनको पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो। तो बपतिस्मा से पहले ही जो है अगर आप स्टेप देखेंगे वहां पर लोगों को क्या बनाना है, चेला बनाना है। तो एक व्यक्ति जब यीशु मसीह का चेला बनता है उसी वक्त उसका उद्धार हो जाता है, क्योंकि उद्धार के बिना कोई चेला नहीं बन सकता है और कोई चेला बन गया है और उसका उद्धार नहीं नहीं हुआ हो, ऐसा हो नहीं सकता है। तो पहला जो है आपका उद्धार का जो कनेक्शन है वो प्रभु यीशु मसीह के ऊपर विश्वास करने पर और उनके दावा जो है, उनके बयान जो है, उनको स्वीकार करके उन पे चलना है, वो उद्धार है। और वो उद्धार में आने का एक एक प्रोक्लेमे एक प्रोक्लेमेशन होता है, एक चिन्ह होता है, एक बाहरी रूप से आ, आप लोगों को डिक्लेयर करते हो, सुझा सूचित करते हो, अनाउंस करते हो कि मैं ऑफिशियली जो है क्रिश्चियन हूं। सो ये बपतिस्मा जो है एक प्रकार का चिन्ह है ये वाचा का बपतिस्मा का। तो इसका और Salvation का कोई भी कनेक्शन नहीं है। दूसरी बात, ये मैं क्यों कह रहा हूं कि कुछ कलीसिया ये बातों को समझती नहीं, क्योंकि बहुत सारे कलीसिया में बपतिस्मा चलो उद्धार के साथ तो वो जोड़ते ही नहीं, लेकिन बहुत सारे बातों के साथ जोड़ते थे। जैसे कि कुछ चर्चेस को मैं जानता हूं, कुछ पास्टर्स को और उनके घर वालों को जानता हूं, वो कहते हैं अच्छा तुम्हारा बीमारी ठीक नहीं हुआ है, एक काम करो बपतिस्मा लो। बहुत दिन से चर्च में आ रहे हैं, जीवन बदलावट नहीं हुआ, तुमने बपतिस्मा नहीं लिया ना, इसकी वजह से ऐसा हो रहा है। तो ये बपतिस्मा जो है आपके जीवन में कोई कार्य को ऐसा नहीं करेगा। Baptism is not for miracles, baptism is a sign, is an outward proclamation. और दूसरी बात, कुछ लोग बपतिस्मा को जो है मैरिज कॉन्ट्रैक्ट के लिए इस्तेमाल करते हैं। उदाहरण के तौर पर अगर किसी चर्च में से लड़की लेना है, लड़का लेना है, तो वहां पर लोग कहते हैं कि हमारे चर्च में आपका आकर आप जुड़ जाइए और बपतिस्मा लेना। तो कुछ लोग शादी के लिए बपतिस्मा लेते हैं। और कुछ जगह पर एक चर्च छोड़कर दूसरे चर्च में गया तो वो लोग कहते हैं कि हमारे चर्च में जुड़ने के लिए जो है बपतिस्मा लो। सो यहाँ पर बपतिस्मा एक एंट्री रजिस्ट्रेशन हो गया। तो ये सारे चीजें गलत हैं। बाइबल इसको कहीं पर भी नहीं सिखाती है कि शादी करने के लिए बपतिस्मा लेना पड़ता है, आपको चर्च पे ज्वाइन करने के लिए बपतिस्मा लेना पड़ता है, बीमारी है तो ठीक होने के लिए बपतिस्मा लेना पड़ता है। ये सब बपतिस्मा नहीं है। बपतिस्मा क्या है? बपतिस्मा आपका प्रोक्लेमेशन है, चिन्ह है, आपका आ, सूचना है लोगों के लिए कि मैं यीशु मसीह का चेला बन गया हूं और मैं यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता और खुदा मानता हूं।